Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ बाजार जैसी Pav bhaji, वो भी बिना किसी फ़ूड कलर और बिना किसी स्पेशल इंग्रेडिएंट के। बहुत ही आसान सी रेसिपी है जिसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही स्वादिष्ट बनती है ये रेसिपी। जब कभी कुछ बहुत ही चटपटा आपको खाने का मन है तो आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। Pav bhaji बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट्स मैंने लिया है वो पहले मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ मैंने लिया है छः से सात बॉइल्ड मैश पोटैटोज़, यहाँ मैंने लिए हैं कैप्सिकम, ये हाफ कैप्सिकम है। बीटरूट लिया है मैंने, बहुत ही अच्छा सा कलर आता है बीटरूट से, जो रेड वाला कलर मार्केट की तरफ Pav bhaji में लाना हो तो आप बीटरूट डाल सकते हैं। अगर आपको बीटरूट पसंद नहीं है तो आप इसके जगह पे फ़ूड कलर भी डाल सकते हैं। यहाँ मैंने लिए हैं गार्लिक, ये चार गार्लिक के क्लोव्स है जिसे आप घिस सकते हैं या इसका पेस्ट भी बना सकते हैं या सिंपली काट कर भी डाल सकते हैं। यहाँ मैंने लिया है अदरक और हरी मिर्च। हरी मिर्च का यूज़ मैंने ज़्यादा नहीं किया है because लाल मिर्च वगैरह भी मैं इसमें डालूंगी। आप चाहें तो हरी मिर्च और भी डाल सकते हैं। यहाँ मैंने लिया है एक बड़े से अनियन को बिल्कुल फाइन चॉप करके। यहाँ मैंने थोड़े से मटर लिए हैं, हरे मटर, ये फ्रोज़न वाले हैं इसलिए मैंने इसे पानी में डाल के रखा है, बट ये सॉफ्ट हैं। पर अगर, अगर आपके पास ग्रीन मटर है तो आप ग्रीन ही डालें तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। यहाँ मैंने लिए हैं कैरेट, ये लगभग वन एंड हाफ कैरेट है, ये ऑरेंज कैरेट है, ये बहुत ज़्यादा मीठा नहीं होता इसलिए मैंने इसे, इसकी क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा ले ली है। अगर आपके पास रेड कैरेट है तो इसकी क्वांटिटी कम कर दें, नहीं तो Pav bhaji थोड़ा सा मीठा हो जाएगा। यहाँ मैंने लिए हैं तीन टमाटर। टमाटर थोड़ा ज़्यादा डलता है Pav bhaji में, जिससे बहुत जूसी और खट्टा सा फ्लेवर आता है, तो मैंने इसे टमाटर की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा ली है। साथ ही मैंने थोड़े से फूल गोभी लिए, जैसा कि आप देख सकते हैं। आप चाहे तो फूल गोभी की क्वांटिटी थोड़ा सा इंक्रीज़ कर सकते हैं। एक पैन रखा है जिसे मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है और इसमें मैंने लगभग दो चम्मच के तेल डाला है। आप चाहे तो बटर में भी इसे बना सकते हैं। आधी छोटी चम्मच जीरा डाला है मैंने। जीरा को अच्छे से पकने के बाद जो अनियन मैंने रखा था काट कर उसे डाल दिया है। अनियन को बिल्कुल अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अनियन यहाँ फ्राई हो गया है तो यहाँ मैंने गार्लिक, जिंजर और ग्रीन चिली उसे डाल दिया है। इसे भी फ्राई कर लेंगे। बहुत अच्छे से फ्राई करने के बाद मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ carrot, cauliflower, peas, capsicum, beetroot और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
इन्हें हमें एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेना है। यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ टर्मरिक पाउडर, कोरिएंडर पाउडर बिल्कुल थोड़ा सा, रेड चिली पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें। स्वाद के अनुसार नमक डाल लें। नमक मैंने यहाँ स्टार्टिंग में ही डाल दिया है, जिससे सब्जियाँ जल्दी पकनी शुरू हो जाती हैं। तो जब इसे स्मैश करते हैं तो ये आसानी से मैश हो जाता है। तो यहाँ मैंने हल्दी, नमक और थोड़े सा धनिया पाउडर डाल दिया है और इसे मसालों को थोड़ा सा पकने देंगे। और मसालों को पकने के बाद मैंने यहाँ जो टमाटर रखे थे वो डाल दिए हैं। यहाँ जो मैंने बॉइल्ड पोटैटो रखे थे उन्हें अच्छे से मैश करके और डाल दिया है। इन्हें मिक्स कर लेंगे। किसी भी सब्ज़ी को हमें यहाँ बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस मसालों को थोड़ा सा फ्राई कर देंगे जिससे मसाले में कच्चापन ना रहे। यहाँ सारी सब्जियों को डालने के बाद मैंने डाला है पानी और एक बड़े चम्मच Pav bhaji मसाला। इसे भी एक बार मिक्स कर लेंगे और इसे ढक के बिल्कुल लो फ्लेम पे 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हैं। 10 मिनट में ये सारी सब्जियाँ बिल्कुल अच्छे से पक जाती हैं क्योंकि हमने इसमें पानी डाला है। बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे 10 मिनट पकाने के बाद इस तरीके से Pav bhaji मैशर से मैश कर देंगे। जितनी अच्छी तरीके से आप मैश कर सकते हैं उसे कर दीजिए। यहाँ मैंने बटर डाला है, ढेर सारे बटर डालेंगे और इसे इस तरीके से मैश करेंगे। आप चाहें तो सारी सब्जियों को बटर में फ्राई कर सकते हैं, पर मैं हमेशा ऊपर से ही बटर डालती हूँ जिससे इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा अच्छा आता है। यहाँ मैंने एक्स्ट्रा पानी ऐड किया है। तो Pav bhaji की कंसिस्टेंसी का करने के लिए इसमें मैंने पानी ऐड किया है। आपको जैसी भी चाहिए, बहुत ज़्यादा थिक या थिन, उसके अकॉर्डिंग पानी ऐड कर लें। Pav bhaji हमारा बनकर तैयार है मिनटों में। यहाँ मैंने ढेर सारे ग्रीन कोरिएंडर काट के रखे हैं, जिसे मैंने इसमें ऐड कर दिया है। मिक्स कर लेंगे। तो देख सकते हैं आप, Pav bhaji हमारा बनकर तैयार है और मिनटों में ये Pav bhaji बनकर तैयार है और बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही मज़ेदार। तो चलिए भाजी बन गया है, पाव को सेक लेते हैं। पाव को सेकने का बहुत ही सिंपल सा तरीका है, बस बटर डालना है तवे पे और इसे सेक लेना है। अगर आप स्ट्रीट स्टाइल इसे सेकना चाहते हैं, इसे और चटपटा बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा भाजी आप बटर के साथ डाल दें और उसमें ब्रेड को सेक लें। तो यहाँ मैंने डाल दिया है भाजी, थोड़े से डाले हैं बटर, अनियन, लेमन और यहाँ मैंने रख दिए हैं पाव। बहुत ही डिलीशियस भाजी तैयार है, ज़रूर ट्राई करें। साथ ही मेरे वीडियोस को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thank you.